Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लाया हूँ हॉबी के ऊपर निबंध। तो ये बहुत ही आसान और तीन सौ पचास शब्दों में मैंने लिखा है। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। भूमिका। अलग अलग आदमी का व्यवहार और स्वभाव अलग अलग होता है, अतः उनकी आदतें भी भिन्न भिन्न होती है। जीवन की सामान्य गतिविधियों से अलग प्रत्येक व्यक्ति बचपन से ही किसी खास आदत से जुड़ा होता है। यही विशेष आदत हॉबी कहलाता है। हॉबी का मतलब होता है विशेष शौक या रुचि। यह संपूर्ण जीवन को आनंदमय बना देती है। यह कोई भी शौक संतोष और स्वाभिमान को बढ़ाता है। महत्व। मानव जीवन में हॉबी का महत्वपूर्ण स्थान है। यह खाली समय का सही उपयोग करने में सहायक होती है। आदमी अपने जीवन की ज़रूरतों को पूरा करने के बाद समय निकालकर अपना शौक पूरा करता है। यह जीवन की नीरसता को खत्म करती है। यह हमारे विकास में भी मददगार है। जीवन में यदि कोई शौक ना हो तो यह नीरस प्रतीत होता है। शौक के बिना सारी सुविधाएं के रहते हुए भी आदमी असंतुष्ट ही रहता है। हॉबी ही परम सुख का मंत्र जीवन में भरती है। मेरी हॉबी। किसी आदमी को भ्रमण करने की हॉबी होती है तो कोई खूबसूरत पालतू जानवरों के साथ समय बिताना पसंद करता है। लेखन, फोटोग्राफी, सिनेमा देखना, अच्छे संगीत सुनना, चित्रकारी करना, पुस्तकें पढ़ना आदि मुख्य हॉबी है। मुझे गाने की हॉबी है। मैं सिनेमा के गाने, भजन और राष्ट्रीय गीत गाने का शौकीन हूँ। मैं अपनी पढ़ाई लिखाई और गृहस्थी में माता पिता की मदद करने के बाद कुछ समय निकाल कर गाने गाता हूँ। मैं शाम को मित्रों के साथ रात को अपनी छत पर या सुबह में टहलते वक्त गाने गा लेता हूँ। मित्रों तथा जान पहचान के लोगों में मेरी हॉबी की खूब तारीफ की जाती है। प्रायः मुझे अपनी कला का सार्वजनिक प्रदर्शन करने का अवसर मिल जाता है। लोगों की वाहवाही सुनकर मेरे अंदर उत्साह और गर्व भर जाता है। उपसंहार। हॉबी जीवन में स्फूर्ति और प्रसन्नता लाती है। यह हमारे जीवन को जीवंत और आकर्षक बनाती है। इसका सबसे बड़ा लाभ है कि यह दिमाग को कभी खाली नहीं रहने देती और गलत आचरण से रोकती है। इससे मस्तिष्क का स्वस्थ मनोरंजन होता है। अतः प्रत्येक व्यक्ति को अपनी कोई न कोई हॉबी अवश्य रखनी चाहिए और इससे दूसरे का भी मनोरंजन करना चाहिए। तो उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन हॉबी के बारे में आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.